हेलो गाइस, स्वागत है आपका Apna College में। और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, शानदार और लबाबदार टॉपिक के बारे में जिसका नाम है Hashing। Hashing बहुत बार कोडिंग इंटरव्यूज में पूछ लिया जाता है और अक्सर कॉम्पिटिटिव programming में भी Hashing का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। एक रियल लाइफ एग्जांपल से Hashing को समझते हैं। जनरली हमारे दोस्तों के नाम बहुत बड़े-बड़े होते हैं, तो उनको हम दिमाग में याद रखने के लिए निकनेम से याद रख लेते हैं। तो ऐसी ही कुछ कहानी Hashing में भी होती है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि Hashing करे क्यों, ज़रूरत क्या है हैश करने की। बहुत बार क्वेश्चंस में हमें एलिमेंट्स के इंडिसेस के साथ खेलना होता है, तो उसके लिए हमें Hashing चाहिए होती है। अब एलिमेंट्स के इंडिसेस के साथ खेलने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन हैं या दो तरीके हैं जिनसे हम खेल सकते हैं। पहली अप्रोच ये है कि हम पूरे एरे को ट्रैवर्स कर लें और जब हमें ज़रूरत पड़े उसके इंडेक्स की, किसी भी एलिमेंट के इंडेक्स की, तब हम उसे यूज़ कर लें, कोट कर लें। या फिर हम थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेमोरी के दम पे उनके इंडेक्सेस को स्टोर करा लें और जब भी हमें ज़रूरत पड़े सो डायरेक्टली वहाँ जाके एक्सेस कर लें। अब दूसरा ऑप्शन ज़्यादा बेटर है। अब अगर हम ये स्टोर करा रहे हैं तो उसमें क्या दिक्कत आ सकती है वो आगे देखेंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि जो हमारे एलिमेंट्स होते हैं वो ten to the power nine, ten to the power twelve इस रेंज के होते हैं। तो इनको स्टोर कराना, इनके इंडिसेस को स्टोर कराना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम एक एरे में मैक्स टू मैक्स दस की पावर आठ तक के एलिमेंट स्टोर करा सकते हैं और वो भी ग्लोबल होना चाहिए एरे। तो इसलिए हम Hashing यूज़ करते हैं। अब Hashing क्या है कि हम इतने बड़े एलिमेंट्स को छोटे में कन्वर्ट कर लेते हैं using hash functions. Hash function क्या होता है, जो बड़े एलिमेंट को छोटे छोटे कीज़ में जो वैल्यू आई उसे हम कहते हैं की, उसमें कन्वर्ट करें उसको कहते हैं हैश फंक्शन। मान लो जो मेरे गिवन तीन नंबर्स हैं इनके इंडिसेस थे फाइव, थ्री एंड टू। अब अगर मैं इस पर हैश फंक्शन लगाऊं एक्स मॉडुलो टेन, तो इसमें अगर हम फर्स्ट नंबर देखें और उसमें हम एक्स मॉड टेन लगाएं तो वो अब आ जाएगा सेवन। ऐसे ही अगला नंबर आ जाएगा एट और नाइन। तो हम रादर देन one two three four five six seven eight seven के इंडेक्स जो है फाइव, वहाँ पे एक्सेस करने की जगह सेवन का इंडेक्स फाइव कर देते हैं। तो इस प्रकार से Hashing से हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है। आगे बढ़ते हैं। अब मान लो कि जब हमने हैश फंक्शन लगाया तो दो बड़े एलिमेंट्स के कीज इक्वल आ गई, तब तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हम ऐसे कैसे डाल दें, क्योंकि इंडेक्स पे एक ही एलिमेंट्स आ सकता है। तो उस प्रॉब्लम को कहते हैं कोलिजन, राइट। अब कोलिजन हैंडल करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है सेपरेट चेनिंग, दूसरा होता है ओपन एड्रेसिंग। अब जानते हैं सेपरेट चेनिंग के बारे में। जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, सेपरेट चेनिंग क्या होगा। अगर कोलिजन हुआ यानी दो कीज पे सेम वैल्यूज आ गई तो चेन बना दो, लिंक लिस्ट के द्वारा उधर चेन बना दो, राइट। फॉर एग्जाम्पल इसमें फिफ्टी जो की है वन, उस पर हमने तीन वैल्यूज डाल रखी है, एक है फिफ्टी, एक है एट्टी फाइव और एक है नाइन्टी टू। क्योंकि जब हमने हैश फंक्शन लगाया होगा तब हमारी की वन आ गई होगी किन तीनों के लिए, फिफ्टी, एटी फाइव और नाइन्टी टू के लिए। देखा जाए तो वर्स्ट केस में जो हमारा सर्च टाइम होगा, मान लो एरे में एन एलिमेंट्स हैं और सब पे हैश फंक्शन लगाने के बाद हमारी वैल्यू एक्स आ जाती है और हमने एक्स लेंथ की एक लिंक लिस्ट बना दी, तो हमारा सर्च टाइम ओ एन हो जाएगा, राइट। तो वर्स्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस सेपरेट चेनिंग की क्या होती है, ओ एन।
अब आएंगे हम लोड फैक्टर पे। अब लोड फैक्टर बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। मान लो आपके एरे में थे एन एलिमेंट्स और आपके पास नंबर ऑफ कीज़ हैं बी, राइट। तो अब आपके पास हर एक की पे कितना लोड है, क्योंकि आपको बी कीज पे एन एलिमेंट्स डालने हैं, तो अगर मैं इक्वली भी डिस्ट्रीब्यूट करूं तो हर एक की पे एन बाई बी का लोड आ जाएगा, राइट। सो एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि इस एरे में नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, छः, और अगर मेरे पास नंबर ऑफ कीज जिन पे मेरे को मैप करने होते ये इसके इंडिसेस वो होती तीन, तो हर एक की पे कितना लोड आता, दो का लोड आ जाता, राइट। आगे बढ़ते हैं। Next method to handle collision is open addressing. ये भी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसको देखिए। अगर कोलिजन हुआ तो हम क्या करेंगे, प्रॉबिंग। अब समझते हैं प्रॉबिंग क्या है। प्रॉबिंग होता है कि एक सेकंड आर्गूमेंट यूज करें जिसका नाम होता है प्रॉब नंबर, किसमें, हैश फंक्शन में। हैश फंक्शन में अब हम दो आर्गूमेंट ले लेंगे। प्रॉब नंबर की पे डिपेंड करता है, इसलिए हम उसको पी ऑफ के लिखते हैं, फंक्शन ऑफ की। तीन प्रकार की प्रॉबिंग होती है। एक होती है लीनियर प्रॉबिंग, जब आपका, अ, जो प्रॉब नंबर है वो एक लीनियर फंक्शन हो की का। अगर वो क्वाड्रेटिक फंक्शन है तो हम क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग कह देते हैं। और अगर हम एक अलग ही हैश फंक्शन यूज़ करते हैं टू डिटरमाइन प्रॉब नंबर, तो उसको हम डबल Hashing कह देते हैं। So guys, this was the video. I hope आपको मज़ा आया होगा और जीवन में बस मज़ा आना चाहिए। Okay, thank you.